सभी साथियों को जय भीम जय भारत। साथियों, मैं आपका साथी, आपका भाई, आपका बेटा parveen barsi और आज फिर एक विशेष वीडियो के साथ आपके बीच में हाजिर हूँ। साथियों, वीडियो जो है वो आप मेरे साथ बैठे डॉक्टर विनोद कुमार जी को देख के अंदाजा लगा चुके होंगे कि मैं आपके लिए कुछ सवाल पूछूंगा और उनके जवाब डॉक्टर विनोद कुमार जी देंगे, जो कि अक्सर हमारी वीडियो में होता रहता है। साथियों, आज जो सवाल हमने चूज किए हैं, यानी कि नोटिस किए हैं, लिखे हैं, पूछे जाने हैं, जो वो आम बोलचाल में बहुत ज़्यादा, अ, चर्चा में आते हैं और उनके जवाब जो है वो सवाल तो चलते रहते हैं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से, लेकिन उनके जवाब नहीं दे पाते। कुछ लोग जो जानकार हैं वो समझते हैं जरूरी इनका जवाब देना, और क्योंकि वो इस लायक हैं भी नहीं कुछ सारे सवाल तो। लेकिन हमने सोचा कि बेफालतू के सवाल के जवाब भी दे देने चाहिए, क्योंकि उनकी बोलती बंद होनी चाहिए। तो साथी, वीडियो ना लगातार देखियो और वीडियो ना शेयर करते रहियो। तो डॉक्टर साहब, जय भीम जय भारत।
जय भीम जय भारत।
और बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आप बड़ा टाइम दे दो हमने और वीडियो बनवा दो हमारी। डॉक्टर साहब, आज हमारे पास चार पांच सवाल हैं जो जनरली चर्चा में रहते हैं। पहले नंबर तो यही है कि मैं बहुत बार पढ़ता हूं कि डॉक्टर अंबेडकर इतने विद्वान थे, उन्होंने बाहर जाके पढ़ाई करी और वो वकील भी थे, उन्होंने वकालत भी की, और उसी समय देश का क्रांतिकारी युवा, जिनको हम शहीद आजम भगत सिंह कहते हैं, उनको फांसी दी जा रही थी या क्योंकि उनका केस चल रहा था। उनका केस डॉक्टर अंबेडकर जो इतने बड़े विद्वान थे और वकील थे, उन्होंने क्यों नहीं लड़ा? ये बहुत बार क्वेश्चन मार्क लग रहा है, इसका जवाब दो डॉक्टर साहब आज।
सभी दर्शकों को जय भीम जय भारत। साथियों, ये सवाल व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पे और वैसे भी ये चलता रहता है, मेरे सामने भी आया है एक दो बार।
जी।
लेकिन इस सवाल को समझने से पहले इस सवाल की जो परिस्थितियां है ना, बैकग्राउंड है, अगर वो जान लेंगे तो इस सवाल का जवाब उसमें आ जाएगा और वो बड़ा आसान भी हो जाएगा।
जी।
देखो, जब ये सवाल करते हैं, सवाल करने वाले का उद्देश्य बिल्कुल भी ये नहीं जानना है कि डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर बहुत बड़े वकील थे और उन्होंने भगत सिंह का केस क्यों नहीं लड़ा, क्या ऐसी परिस्थितियां रही, उनकी ये जानने की इच्छा ही नहीं है।
हम्म।
ये सवाल उसी मगज की उपज है जिस मगज में डॉक्टर अंबेडकर के प्रति द्वेष और नफरत भरी है, वहीं से ये सवाल पनपता है।
ओके। जी।
अच्छा, रही बात, डॉक्टर अंबेडकर वकील थे और अंग्रेजों की सरकार थी, उसमें भगत सिंह जो थे वो मुजरिम थे।
जी।
अब एक सीधा सा सिंपल सा प्रोसेस आज भी है, उसमें भी ये कोई ऐसा तो है नहीं कि हजारों साल पुरानी बातें हैं, आधुनिक भारत के इतिहास की बातें हैं दोनों की दोनों ये। तो वकील हायर करना पड़ता है, एक तरीका होता है, वकील करना पड़ता है।
जी।
अगर ये सवाल पूछा जाए कि भगत सिंह है, भगत सिंह जी ने वकील क्यों नहीं किया डॉक्टर अंबेडकर को, हाँ, डॉक्टर अंबेडकर ने मना कर दिया हो फिर तो सवाल भी बन जाता है ये कि वो डॉक्टर अंबेडकर ने भगत सिंह ने वकालत के लिए उनको नाम लिया था और उनके पास गए या भेजा किसी को और उन्होंने मना कर दिया, फिर तो सवाल दुरुस्त बनता ही है।
जी।
अब भगत सिंह का केस कहाँ पे चल रहा था? जो इस तरह की जो ये व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की पैदाइश है वो सवाल उठाते हैं, उनको ये पता नहीं भगत सिंह का केस कहाँ चल रहा था, लाहौर में चल रहा था।
जी, हाँ।
और डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर कहाँ रह रहे थे? वो मुंबई में थे। अब लाहौर कहाँ है आज के समय में देखें तो पाकिस्तान में है और मुंबई भारत में है, ठीक है।
बिल्कुल सर।
ना आज की तरह संचार के साधन थे, ना इतनी सड़कें थी, ना ट्रांसपोर्ट था, ना मोबाइल फ़ोन वगैरह थे। अब वो जो भी एक्टिविटी हुई वो लाहौर में हो रही थी। बाबा साहब अपने कामों में यहाँ बिजी थे मुंबई में। अब भगत सिंह की तरफ से या उनके साथियों की तरफ से या उनका एक संगठन था हिंदुस्तान रिपब्लिक सोशलिस्ट पार्टी इस नाम से, उसके कोई कार्यकर्ता थे, उसमें बड़े अच्छे लोग थे, बहुत क्रांतिकारी थे, उनको जाना चाहिए था डॉक्टर अंबेडकर के पास कि आप बहुत बड़े वकील हो, आप आइए हमारे पास, हमारा केस लड़िए।
जी।
वो भी नहीं गए। अच्छा, यहाँ तक तो बातें ठीक है।
जी।
अब वो बोलते हैं कि बड़े वकील थे तो क्यों नहीं लड़ा। अब सबसे बड़ी बात क्या है कि भगत सिंह के जो पिताजी थे सरदार किशन सिंह, अब उन्होंने एक पत्र लिखा था अंग्रेजों से। ये पत्र लिखा कि भाई इनको जो फांसी की सजा दी गई है ना, उसको उम्र कैद में बदल दिया जाए।
जी।
और जब ये बात भगत सिंह को पता चली तो भगत सिंह से जब उसके फादर मिलने आए तो अपने फादर से मिलने से ही मना कर दिया। भगत सिंह उनके फादर से मिलने से मना कर दिया, मुझे नहीं मिलना उनसे, सिर्फ इस वजह से। और साथियों मैं एक, एक सलाह देता हूँ, हालांकि मैं जनरली सलाह देना पसंद नहीं करता, लेकिन यहाँ पे मुझे उचित लगता है कि दे देनी चाहिए।
जी, जी।
मेरी बड़ी शिकायत है, जो भगत सिंह का नाम जिनकी जुबान पे आता है, उन्होंने भगत सिंह के बारे में एक भी किताब नहीं पढ़ी है। अगर एक भी किताब पढ़ लेना भगत सिंह के ऊपर, ऐसा नहीं कि भगत सिंह का लेखन मिलता नहीं, मिलता है, आज भी बहुत मिलता है, सारी भाषाओं में मिलता है, बहुत लिखा उन्होंने।
ये तो सही है सर।
अगर एक भी किताब पढ़ लेना भगत सिंह के बारे में तो ये सवाल ही नहीं बनेगा।
बिल्कुल सर।
अब दूसरे जो और उस समय के थे, बहुत सारे लोग कोई माफी मांग लेता था, लेकिन भगत सिंह ने माफी नहीं मांगी। और माफी नहीं मांगी, वो शहीद होना ही चाहते थे। और एक सवाल ये भी बन जाता है कि उनके वकील थे कौन, उनकी तरफ से कौन वकालत कर रहा था, और अंग्रेजों की सरकार में जो सरकारी वकील था वो कौन था, उसका भी पता करो ना।
बिल्कुल सर।
वहां से भी बड़ी हिस्ट्री निकलती है कि अंग्रेजों को जो फांसी की सजा दिलवाई, वो जो वकील है वो भी एक, अगर उसकी जाति पूछी जाए तो समाजशास्त्रीय ढंग से तो ब्राह्मण जाति से थे, ऐसा देखने को पढ़ने को मिलता हमको।
जी, जी।
और जो भगत सिंह के जो वकील थे, ऐसा सुनने में आता है कि वो एक मुस्लिम थे। अब कंफर्मेशन तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट तो नहीं है मेरे पास फिलहाल तो।
लेकिन वो सजा तो उनको फांसी की सजा हो गई और उन्होंने इतना सारा अध्ययन कर लिया था, इतने बड़े लेवल पे पहुंच गए थे कि भगत सिंह को भी ये लगने लगा था कि अब मेरा मरना जरूरी ही है, अगर मैं जिंदा रह गया तो जितने बड़े मुकाम पे आज मैं हूँ उससे बड़ा मुकाम हासिल नहीं कर सकता, और मेरी जो शहादत रहेगी ना, वो शहादत इस देश में क्रांति लाएगी।
जी डॉक्टर साहब, एक और मैं बीच में चर्चा करना चाहूंगा। जब ये घटना हो रही थी, क्या लगता है आपको उस समय बाबा साहब अंबेडकर का जो नाम है, बाबा साहब अंबेडकर का जो काम है, क्या इस स्तर तक पहुंच चुका होगा कि कोई भगत सिंह का फॉलोअर या भगत सिंह की टीम का साथी या इस केस से जुड़ा हुआ साथी कोई नाम सजेशन कर दे कि बाबा साहब अम-, अंबेडकर भी एक वकील है, उनसे भी चर्चा की जाए? क्या ऐसी परिस्थितियां रही होंगी डॉक्टर साहब?
देखो बिल्कुल, ये इसको इस ढंग से भी अध्ययन करने का बहुत आवश्यकता है। अ, बाबा साहब वकील तो थे, लेकिन उनके पास कहाँ केस आते थे।
जी,
हम मुंबई में भी वकालत वकालत करने गए, वहाँ पे केस नहीं आते थे। फिर वो शेयर मार्केट के वो एडवाइजर बने कि शेयर मार्केट के उस समय जो एडवाइजर होते थे, बड़ी वैल्यू थी उनकी सोसाइटी में। वहाँ पे उसके पास जब ये मालूम पड़ गया उनको, दूसरे लोगों को कि अनु-, अछूत जाति से है, तो भी फिर जाना बंद कर दिया उन्होंने। और भगत सिंह के साथ आसपास के संगठन के जो लोग थे, अगर उनको भले पता भी रहता, भगत सिंह के तो मैं मान सकता हूँ कि वो जातिवादी नहीं थे, वो बहुत बड़े समानता के समर्थक थे, लेकिन वो दूसरे लोगों के बारे में हमको इतनी समझ नहीं है, उनको जाना चाहिए था।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, एक और रह गई चर्चा छोटी सी। बाबा साहब अंबेडकर ने कुछ साल पहले, अ, गुजरात में रूम नहीं मिल रहा, रूम नहीं दे रहे, तो केस कौन देगा उन्हें?
हाँ, ये भी घटना है।
ये, ये सोच, सोचने की बात है डॉक्टर साहब।
हाँ, ये थोड़ा पहले की घटना है।
लेकिन मतलब सोचने के जो समाज से जुड़े हुए थे, वो जो उनकी, अ, आईडी थी या आइडेंटिफाई जो हो रहे थे, वो उन लोगों को रूम नहीं दे रहे थे लोग, तवज्जो नहीं दे रहे थे, उनके भरोसे अपना केस कैसे दे देगा कोई?
हाँ, ये भी बात है। दूसरा क्या है कि ये जो सवाल है ना, भगत सिंह का केस क्यों नहीं लड़ा, भगत सिंह इतने बड़े क्रांतिकारी थे, सही बात है, केस तो नहीं था उनके पास, तो उनके पास कोई गया ही नहीं।
जी,
और दूसरी बात, वो केस, अ, लड़वाना भी नहीं चाहते थे, किसी से नहीं लड़वाना चाहते थे। भगत सिंह की तो इच्छा यही थी <clears throat> कि मुझे शहीद ही होना है और मेरी जो शहादत रहेगी वो हजारों क्रांतिकारी देश में पैदा करेगी, और यही सबसे बड़ी शहादत है, और इससे अच्छी शहादत हो भी नहीं सकती थी।
हाँ।
बहुत सही समय पे सही काम हुआ है वो, और उससे फिर हजारों लोग पैदा भी हुए क्रांतिकारी, और क्रांति की जो मशाल जो भगत सिंह ने जलाई थी उसको हजारों लोग हाथों ने फिर उसको थामा भी, बहुत अच्छे रिजल्ट आए।
जी।
दूसरी बात ये है कि ये तुलना करते हैं ना, ये कहने का तात्पर्य है कि भगत सिंह ज्यादा क्रांतिकारी थे, डॉक्टर अंबेडकर कम क्रांतिकारी थे। ये तुलना करते हैं, ये बड़े खतरनाक लोग होते हैं।
जी।
अगर उन्हीं के जो ये बकवासबाजी करते हैं, अगर उसी रास्ते पे जाए तो जो बाबा साहब अंबेडकर महाड़ के सत्याग्रह के लिए अछूत समाज के लोगों के लिए पानी पीने का आंदोलन कर रहे थे, तो क्रांति, वो भी क्रांति थी बहुत बड़ी।
जी बिल्कुल।
अगर अगर ये अम्बेडकराइट जो लोग हैं, जो बाबा साहब के फॉलोअर, वो कहने लगे भगत सिंह उसमें कहाँ क्या कर रहे थे, क्यों नहीं गए बाबा साहब के साथ उस क्रांतिकारी आंदोलन में, हम तो नहीं मानते।
उनका उन्हें उनका अपना काम था बिल्कुल।
तो जगह अलग है, स्थान अलग है, काम अलग है, तो ऐसे ही हमको देखना चाहिए।
जी डॉक्टर साहब, आपने जैसे एडवाइस दी कि भगत सिंह के जो फॉलोवर हैं, जो नाम लेते हैं, उनको पढ़ना चाहिए। आपके बारे में जब भी मैं जिक्र करता हूं तो लोग जानते हैं कि आप अंबेडकर विचारधारा के पढ़े लिखे बुद्धिजीवी साथी हैं। तो क्या आपने बाबा साहब अंबेडकर के साथ शहीद आजम भगत सिंह को पढ़ा सर?
देखो, भगत सिंह के बारे में मैंने उतना ज़्यादा नहीं पढ़ा जितना मैंने बाबा साहब को पढ़ा है, लेकिन जितना भी मैंने पढ़ा है, एल आर बाली साहब ने लिखी एक किताब है, भगत सिंह के असली वारिस कौन, भगत सिंह और उसके साथियों के दस्तावेज, भगत सिंह की जेल डायरी, भारत में अछूत समस्या, ये कुछ उनके लेख हैं, किताबें हैं। और भगत सिंह की जेल डायरी, भगत सिंह के और भी दस्तावेज मिलते हैं।
जी।
और जो प्रोफेसर चमन लाल जी वे हैं जेएनयू में, और एक जसविंदर सिंह संधू हैं, ऐसा कुछ नाम है, तो उन्होंने भी लिखा है, चमन लाल जी ने भी लिखा, बहुत चीज़ें, बहुत मटेरियल पब्लिश हो चुका है भगत सिंह के बारे में।
जी जी।
और ये जो हरियाणा में या पंजाब में आसपास में मैं देखता हूँ कि होंगे, लेकिन मेरी नज़र में ऐसे लोग आए नहीं कार्यकर्ता मेरी पकड़ में, या मैं नहीं पहुँच पाया उन तक जिन्होंने भगत सिंह की किताबों के ऊपर चर्चा की मेरे साथ, भगत सिंह के विचारों के ऊपर चर्चा की।
जी जी जी।
तो इस वजह से भी ये ज़्यादा ये वहम है, फालतू की बातें हैं, ये हो रही है।
जी तो डॉक्टर साहब, ये तो जो सवाल था इसका जवाब क्लियर हो गया होगा सभी साथियों को। आ, मैं चाहूँगा कि दूसरे सवाल पे हमें जाना चाहिए क्योंकि वीडियो बड़ी लंबी हो जाएगी वरना। तो एक सवाल ये आता है कि बाबा साहब अंबेडकर ने जो ऐसी है या अछूत हैं उनको नीचे से ऊपर ला दिया, उनको हक और अधिकार दिला दिए, उनकी लड़ाई लड़ दी, उनको रिजर्वेशन दिला दिया, उनको ऊपर ले गए, जो भी है तमाम। मीन्स ये है कि बाबा साहब अंबेडकर का जो कारवां है, आंदोलन है या संघर्ष है, वो टोटली टोटली अछूतों के लिए था। देश के लिए क्या किया, ये काफी बार लोग बोलते हैं कि आपके अंबेडकर ने, आपके बाबा साहब अंबेडकर ने देश के लिए क्या किया, कौन सी जेल में गए, कब उन्होंने आंदोलन किया, ऐसे सवाल चलते रहते हैं। जी सर।
देखो, इसके ऊपर रिसर्च भी हो चुकी है इस विषय पे जो आप कह रहे हो।
हम्म।
जेएनयू के प्रोफेसर विवेक कुमार जी बहुत महान समाजशास्त्री हैं, वर्ल्ड फेमस है।
जी।
उनकी तो पीएचडी का थीसिस ही ये था कि nation builder doctor Baba Saheb Ambedkar. Doctor D R Jadhav वे हैं, दूसरे राजस्थान के हैं और बहुत बड़े प्रोफेसर रहे हैं।
जी।
उन्होंने भी राष्ट्र राष्ट्र निर्माण में डॉक्टर अंबेडकर का योगदान, बहुत अच्छी किताबें लिखी हैं। अब ये बातें वहां से निकलती है जिनको समझ है नहीं, ना पढ़ना आता ना लिखना आता, कुछ नहीं। दो किताबों को तो मैं रेफर कर रहा हूँ, एक बार अगर कोई बंदा इन किताबों को पढ़ ले <clears throat> तो डेफिनेटली इस सवाल का जवाब उसको मिल ही जाएगा। अब ये सवाल बनता कहाँ से, इसकी ओरिजिनेट क्या है वो देखते हैं। ये सवाल ना तो वो डॉक्टर अंबेडकर का देश और राष्ट्र के निर्माण में योगदान जानना चाहते, कुछ नहीं जानना चाहते।
जी।
ये विरोध का एक तरीका है। ये बाबा साहब अंबेडकर को विरोध कैसे किया जाए उसका एक ये तरीका है, जैसे और तमाम तरीके होते हैं वैसे ही।
जी जी।
दूसरी बात, अब उनसे पूछा जाए कि चलो डॉक्टर अंबेडकर का तो योगदान नहीं है, तो किसका योगदान है?
या फिर अछूतों के बारे में, शेड्यूल कास्ट के बारे में, ट्राइब्स के बारे में, बैकवर्ड के बारे में, गांधी जी के ऊपर अगर लेखन पढ़ते हैं या गांधी जी के ऊपर भाषण होते हैं तो वो बताते थे सारा ही काम इन्होंने कर दिया। राजेंद्र प्रसाद को देखते हैं, नेहरू जी को देखते हैं, सबके अपने अपने प्रायोरिटी थी। गांधी जी की अपनी प्रायोरिटी थी, भगत सिंह की अपनी प्रायोरिटी थी, नेहरू जी की अपनी अलग थी, मौलाना आज़ाद की थी, वैसे ही बाबा साहब अंबेडकर की थी।
जी।
आपस में एक दूसरे के कटाक्ष भी करते थे, एक दूसरे के विरोध में भी आ जाते थे, लेकिन इकट्ठे भी बैठ के चाय पी लेते थे। वो था उनके अंदर वो मैच्योरिटी। और बाबा साहब ने जो संविधान दिया वो क्या था? अब कि भारतीय अछूतों के उसमें तीन सौ पचानवे अनुच्छेद है। अगर जिन लोगों के बारे में डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर का कह रहे हैं कि सारा काम इनके लिए किया है, प्रायोरिटी इनको दी, ये सही बात है, लेकिन उनके रिलेटेड तो इसमें सिर्फ चार ही आर्टिकल हैं, पंद्रह, सोलह, तीन सौ तीस, तीन सौ बत्तीस, तीन सौ पचानवे में से सिर्फ चार ही आर्टिकल शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए हैं, एस सी एस टी के लिए तो चार ही हैं।
बाकी सारा संविधान
बाकी तीन सौ इक्यानवे आर्टिकल किसके लिए हैं? वो क्या अछूतों के लिए, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के लिए थोड़े हैं, वो तो सारे देश के लिए ही हैं। दूसरी बात है, जो सबसे कमजोर और पिछड़ा और जो गरीब लोग हैं उनकी आवाज उठाना, उनको ऊपर लेके आना, वही राष्ट्र निर्माण की सबसे बड़ी प्रक्रिया है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
वही बाबा साहब अंबेडकर कर रहे हैं, वही सबसे बड़ी है। और वो बड़ी लंबी संघर्ष की बातें हैं, बड़ा लंबा उसका इतिहास है, और वही डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने किया। वो भी एक राष्ट्र निर्माण है। अछूतों को, गरीबों को, दलितों को ऊपर उठाना बोलते हैं, राष्ट्र निर्माण ही नहीं है। और कौन सा होता है? यही तो होता है। अब भारत सरकार जितनी योजनाएं पॉलिसियां बना रही हैं गरीबों के लिए, मनरेगा है, दूसरी है, दूसरे अधिकार दे रही है ताकि गरीब लोगों का भला हो। अभी की गवर्नमेंट है, खाने के लिए अस्सी करोड़ लोगों को अनाज दे रहे, गरीब लोगों को ऊपर उठाने के प्रयास से करे। अभी ये क्या है? ये लोग राष्ट्र का सत्यानाश करना है क्या? ये ये तो राष्ट्र निर्माण, और क्या होता है राष्ट्र निर्माण?
डॉक्टर साहब, अगला जो सवाल है ना वो आपकी चर्चा से निकल के आया है। जैसे अभी आपने बताया कि चार अनुच्छेद ही हैं, बाकी सारा जो संविधान है वो पूरे देश को समर्पित है। अब ये भी सवाल आ गया कि वो जो अनुच्छेद तीन सौ इक्यानवे है वो अनुच्छेद सारे देश के लिए है, लेकिन संविधान ही देश की संस्कृति और सभ्यता के अनुरूप नहीं है। अब ये भी एक नया सवाल आ गया कि देश का जो संविधान है वो ही हमारे देश के कल्चर से मैच नहीं हो रहा, ये बदल जाना चाहिए।
हाँ है, जिन लोगों को ज्यादा सभ्यता और संस्कृति की जरूरत लगती रहती है ना, जिन लोगों को लोगों को अधिकार मिले ना मिले, लोगों को गरीबी दूर हो, बेरोजगारी दूर हो, पढ़ाई लिखाई से देश के बच्चे आगे बढ़े, उनको इन बातों से कोई चिंता नहीं। उनको चिंता उनकी सभ्यता और संस्कृति। अभी पूछा जाए कि क्या है सभ्यता भारत की, बताइए भारत की संस्कृति क्या है?
जी।
ये जो जातिवादी माहौल बना रखा है, सोलह करोड़ लोगों को अछूत बना दिया, ये सभ्यता में आता है या असभ्यता है? बाबा साहब अंबेडकर के सामने भी ये सवाल आता। बाबा साहब अंबेडकर ने कहा था सभ्यता कहलाने के नाम पे, ये सभ्यता के नाम पे ये कलंक है, ये कहाँ सभ्यता है? ये तो बाबा साहब अंबेडकर लिख कर दे के गए हैं, सभ्यता नहीं है, ये कलंक है।
जी।
इसको कौन सभ्यता कहे हैं? जहाँ पे करोड़ों लोगों को जंगलों में भेज दिया, करोड़ों लोगों को जराइम पेशा खाने के लिए मजबूर करने के लिए मजबूर कर दिया, लोगों को सड़ा हुआ मरे हुए जानवरों का मांस खाने के लिए मजबूर कर दिया, उसको तुम सभ्यता कहते हो? ये कौन सी सभ्यता हो गई जिसमें करोड़ों लोगों को अछूत बना दिया, वो कौन सी सभ्यता हो गई? ये बाबा साहब अंबेडकर सवाल उठा रहे हैं, ये कोई सभ्यता वभ्यता कुछ नहीं है, इतना जातिवादी माहौल बना दिया और चाहते हैं कि जाति व्यवस्था और वर्ण व्यवस्था के अनुसार ही संविधान बने। ये समानता की बात है ना, ये खटकती सबसे ज्यादा उनको, जो ये बात करते हैं कि संविधान ने समान क्यों बना दिया। उनके शास्त्रों में तो
डॉक्टर साहब थोड़ा सा और आ गया इसमें,
सुप्रीमेसी है, उनके शास्त्रों में तो वर्ण व्यवस्था है।
लेकिन वो ना जब हो सकता है शास्त्रों में हो, उनके धर्म ग्रंथों में हो, लेकिन जो सभ्यता और संस्कृति की बात करते हैं ना, तो जातिवाद का जो पीरियड है, जैसे जातिवाद व्यवस्था शुरू होती है, वो उससे पहले का उदाहरण देकर बोलते हैं कि हमारी सभ्यता तो ऐसी थी।
हाँ, वहां भी बोलते हैं। अब वो देश को या जो आज का जो समय है उसको चार हजार साल पीछे लेके जाना चाहते। चार हजार साल पहले हम कैसे जी लेंगे? चार हजार साल पहले हमारे पास ये कपड़े नहीं थे, चार हजार साल पहले हमारे हाथों में मोबाइल नहीं थे, चश्मा नहीं था। अब कैसे तुम सहन कर लोगे, तुम कर लोगे स्वीकार? चार हजार साल पहले जो खाना खाते थे, जो कपड़े पहनते थे, जिन घरों में रहते थे, जो चीजें थी, पहले तुम जाके जाओ वहां पे दिखाओ, उस सभ्यता में तुम खुद ही नहीं जी सकते। पशुपालन था सारा का सारा वहां पे, खेती होती थी, बस पशुपालन होता, दूसरा काम ही नहीं था, कुछ नहीं था। वो सभ्यता क्या हो गई भाई? वो ये इस तरह की बातें करने वाले लोग हैं, वो देश को और देश के भविष्य को खराब करके वो पीछे जाना चाहते हैं। और जो समझदार लोग होते हैं, चाहे किसी भी देश में हो, किसी भी समुदाय में हो, किसी भी धर्म के लोग हों, वो देश को आगे ले ले जाना चाहते हैं।
बिल्कुल सर।
देश को आगे ले जाना है ना, तो देश की जो दुनिया है, दुनिया के साथ चलना पड़ता। कंपटीशन का युग है, कंपटीशन के युग में दूसरे देश कहाँ पहुंच रहे हैं, कहाँ पहुंच रहे हैं, वो क्या कर रहे हो, क्या बना रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, हम पीछे लेके जाना चाह रहे हैं। ये बैकवर्ड लोगों की बैकवर्ड सोच है कि सभ्यता और संस्कृति, सभ्यता संस्कृति बदलती रहती है और बदलना ही चाहिए। सारे देशों की बदली है, इसमें ही बदल गई तो क्या हुआ?
डॉक्टर साहब एक सवाल और जो संविधान से जुड़ा हुआ है, थोड़ी चर्चा है। काफी बार जो लोग बोलते हैं कि भारतीय संविधान पर जब चर्चा करते हैं तो भारतीय संविधान को बोलते हैं कि पढ़ के देखो, एक बार खोल के देखो, उसके पन्नों पर जो है फोटो हैं भगवान के हैं, जो भी जो महापुरुष हैं उनके फोटो हैं। तो क्या डॉक्टर साहब, जो बाबा साहब अंबेडकर ने संविधान सभा ने जो संविधान बनाया था या लिखा था, जो छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो सौंपा गया था, क्या उसमें मूल में ये फोटो थे?
उसी समय बनाए गए थे, ये क्या है सर?
हाँ, ये एक, एक चैनल पे एक महिला पत्रकार है, वो उसके सामने वो सूचना प्रसारण मंत्री थे रविशंकर प्रसाद, वो एक इंटरव्यू में संविधान को दिखा ही रहे थे, बोले ये देखो देखो ये रहे ये रहे वो रहे वो रहे, सब फोटो दिखा रहे थे, वो पिक्चराइजेशन पूरा।
जी जी जी।
अब देखो, जब संविधान बन गया, तैयार हो गया, लागू भी हो गया, फिर पूरी दुनिया भर में क्या होता है कि संविधान को बहुत अच्छे फॉन्ट में लिखा जाता है और उसको एक वो विद्या है, टेक्निक है, उसको कैलीग्राफी बोलते हैं।
हम्म। जी।
और कुछ एक लोगों को आती है, आप भी थोड़े ही बहुत हैं। एक उस समय के जो सबसे बेस्ट कैलीग्राफर थे प्रेम नारायण बिहारी रायजादा, प्रेम बिहारी नारायण रायजादा, ये उनका नाम था। अब वो बहुत बेस्ट कैलीग्राफर थे, तो संविधान तो संविधान सभा ने प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी को सौंप दिया। अब उनको उसको कैलीग्राफर को देना था कि वो पास हो गया, लागू भी हो गया, ठीक है, अब इसको ताकि दुनिया के देशों में जाए ना, तो कैलीग्राफर का मतलब होता है उसको सुंदर स्क्रिप्ट में लिख दे दोबारा से, अच्छे से फॉन्ट में ला करके उसके साइड किनारों पे अच्छे फूल पत्तियां कुछ कुछ छाप दे, ऐसे ऐसे करके।
जी।
और उसको पेरोल पे किया था, वो पैसे दिए थे, वो काम था, उसकी तो नौकरी थी कि वो इसको छाप दो, उसको दे दिया उसने।
जी।
उसने साइड में फूल पत्ती वगैरह सब छाप रहे थे साथ में, फिर उसने वो छाप दिए वहां पे साइड में किनारों पे सब छापा, जिस जिसके भी वो फोटो दिखाते हैं बताते हैं, वो छाप करके फिर उसने वो दिया। तो फिर उस समय के जो प्रधानमंत्री राष्ट्रपति थे उन्होंने ऑब्जेक्शन भी किया, ये क्या किया तुमने, उस समय का ये ऑब्जेक्शन था, ये ये क्या किया, ये तो था ही नहीं, आपको लिखने के लिए कहा था। और कैलीग्राफर का मतलब होता है जो उसको सुंदर बना दे, उस राइटिंग्स को सुंदर कर दे और उसके चारों तरफ, ताकि उसकी भी प्रतियां हैं और उसकी जो वो कॉपी करके फिर वो दूसरे देशों में भी जाएंगी, दूसरे लोग भी इसको पढ़ लें।
जी।
तो उसने ये कर दिया था, ये उसमें ऑब्जेक्शन भी हुआ, ये चीजें गलत है। अब वो तो हो गया, काम तो हो गया पड़ा, लेकिन मूल संविधान नहीं था। ऐसा नहीं कि वो फोटो और पिक्चराइजेशन अगर ऐसा होता तो संविधान सभा में पारित होते। संविधान सभा की जो डिबेट है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट के नाम से है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो लोकसभा का सचिवालय ने पब्लिश की, हिंदी में भी इंग्लिश में भी, उसमें भी चर्चा आती उनकी।
हम्म।
फिर अरे सपोज करो अगर उसमें चर्चा आती है, हो सकता था, संभव ही नहीं है। तो वहां पे नहीं थी ये ये बाद में वो कैलीग्राफर साहब जो थे, प्रेम बिहारी नारायण रायजादा साहब जो थे ना, उन्होंने ये गुस्ताखी है, उन्होंने ये सारा काम कर दिया था, बाद में ये ऐसे ही आ रहा है, वही है ये बस।
जी डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब जो प्रेम बिहारी आपने नाम लिया, इस नाम पे एक चर्चा और आती है कि जो संविधान जो लिखा गया वो डॉक्टर अंबेडकर ने नहीं लिखा, वो प्रेम बिहारी जी जो आपने नाम बताया पूरा, उन्होंने लिखा है। हो सकता है उनके सिग्नेचर हो।
नहीं, वो कॉन्स्टिट्यूशन के लिखने के लिए या बनाने के लिए उसके लिए एक असेंबली थी, एक सभा बनी थी, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट, वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कहते हैं उसको हम।
जी।
और उसके जो पब्लिक के जो चुने हुए नुमाइंदे थे, जनता से चुन के आए हुए जो लोग थे, वही उसमें, जैसे आज की पार्लियामेंट है उसमें संविधान सभा थी, आज संसद है। अब प्रेम बिहारी नरेंद्र रायजादा तो कैलीग्राफर थे, तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे, तो वो कैसे लिख देंगे?
जी।
तो उसके मेंबर भी नहीं संविधान सभा के, जब मेंबर ही नहीं तो कैसे उसको बना देंगे, लिख देंगे? अब मान लीजिए गवर्नमेंट भारत सरकार ने उसने कोई पॉलिसी बनाई है, पॉलिसी बना करके सारा डॉक्यूमेंट कागज के ऊपर आ गई, ठीक है, कागज पे आ गई। अब उसके स्टाफ में जो ऑफिस है उसको दे दिया कि भाई आप इसको कंप्यूटर में टाइप करके बढ़िया से साफ शब्दों में लिख करके और पब्लिश करो।
जी।
अब पॉलिसी तो संसद ने बनाई है और संसद में जो प्रधानमंत्री होता है वही नेता होता है, सदन का नेता। अब पॉलिसी किसकी कहेंगे?
बिल्कुल सर।
वो प्रधानमंत्री की पॉलिसी है। अब जिसने टाइप करके छापा उसकी थोड़ी है, वो तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है। तो वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे, वो कैलीग्राफर थे, उनका वो तो ना तो सदस्य थे ना वो कुछ कर पाए।
जी। तो साथियों, आपने ये जो सवाल थे उनके जवाब सुने डॉक्टर विनोद कुमार जी से, और ये ऐसे सवाल हमने चूज किए थे जो जनरली आप सब सुनते हैं, देखते हैं, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे चलता रहता है ऐसा। तो और कोई भी सवाल जो आप चाहते हो कि इस सवाल का जवाब डॉक्टर विनोद कुमार जी दे, या ये जो सवाल पूछे गए इनमें कुछ आपको लगता हो ऑब्जेक्शन लगता हो या कुछ राय देनी हो, ऐड करनी हो, कुछ और उम्मीद लगाते हो या विरोध करते हो, आप कमेंट करके आप जरूर बताएं और वीडियो को शेयर करें। डॉक्टर साहब फिर से आपका धन्यवाद। थैंक यू। जय भीम, जय भारत।
धन्यवाद, जय भीम। एक रिक्वेस्ट है कि मैंने जितनी भी बातें कही हैं, अगर कोई साथी इसको करेक्ट करना चाहे कि लगा कि कोई शब्द है, कोई घटना, कोई बात या कोई फैक्ट ऐसा आ गया है कि दुरुस्त नहीं है, तो प्लीज़ मुझे करेक्ट भी करें।
जी सर,
Thank you.
ओके, जय भीम।